दुःखेष्वनुद्विग्नमनः सुखेषु विगतस्पृहः वीतरागभयक्रोधः स्थित धीर्मुनिरुच्यते। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज बुधवार है। एक ऐसे योग के बारे में आज उपस्थित हूं आप सबके सामने जो 12 प्रकार का होता है और आज मैं उसमें से पहले प्रकार के बनने वाले योग को लेकर के आया हूं। आज का कार्यक्रम बड़ा बेहद सुंदर होने वाला है, क्योंकि इसके अर्थ जो मैंने आपको आज बताने हैं, जो कार्यक्रम के आरंभ में मैंने अभी श्लोक बोला, वो बड़ा दिव्य है। और एक बात बताऊं तो आप लोगों को ये बात समझने में आसानी होगी कि आजकल के लोग pujapath और मंत्र जप से क्यों दूर जाते हैं, उसकी एकमात्र वजह मैं वो बताने वाला हूं। कार्यक्रम के अंत तक जुड़ के रहिएगा, कहीं जाना नहीं है। 5 मिनट का वक्त लेंगे आपका, बस, उससे ज्यादा नहीं। आइए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। आइए अब आपको सीधे विषय पे लेके आता हूं। बात सिर्फ इतनी है, और क्या है वो इतनी सी है कि आपकी kundli में क्रमशः लग्न malikayog जो मैं आज बता रहा हूं, ये कई प्रकार के होते हैं। लग्न होते हैं, विक्रम malikayog होता है, रंध्र malikayog होता है, कर्म malikayog होता है, पुत्र malikayog होता है। विभिन्न भावों से जैसे जैसे वो ग्रह उस भाव से बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे उस भाव से उसको उस malikayog में बना दिया जाता है। जैसे आज मैं लग्न से आरंभ कर रहा हूं, अगर धन से बनाता तो धन malikayog, अगर पराक्रम भाव से बनाता तो विक्रम malikayog, अगर सुख से बनाता तो सुख malikayog, पंचम से बनाता तो पुत्र malikayog, ऐसे स्थितियां बनती हैं। पर आज हम जिसकी चर्चा कर रहे हैं वो लग्न malikayog है। मतलब यह है इस kundli में या लग्न में, इस योग में कि जातक की kundli में, लग्न kundli में लग्न से लेकर के सातवें भाव तक, सूर्य से लेकर के शनि तक के सारे ग्रह लगातार एक एक घरों में बैठे हों, बस इतनी सी बात है। अब इसमें से राहु और केतु को हटा देना है, उन्हें यहां नहीं देखना है। अगर वो बैठ जाएंगे साथ में तो एक अलग तरीके का उसका एक नेगेटिव प्रभाव भी दिखने को मिलेगा, पक्की है बात। पर अगर वो नहीं बैठे हैं तो ये बात अलग है, पर उनको इस योग में नहीं देखना है। क्लियर है? तो मैंने यहां जो आपको बताने का प्रयास किया है कि देखिए यहां पे मैंने एक ग्रह लग्न में बिठाया है, ये लग्न से ही शुरू होना चाहिए क्योंकि ये लग्न malikayog है। अब इसके पीछे कोई ग्रह ना हो, क्योंकि अगर इसके पीछे अगर कोई ग्रह हो जाएगा तो ये लग्न मालिका योग नहीं होगा। मतलब पहले आरंभ लग्न में ही पहला घर बैठा हो, अगर इसके बाद यहां कोई ग्रह बैठेगा तो ये योग भंग हो जाएंगे और क्रमशः ये लग्न मालिका योग नहीं रहेगा। लग्न में पहला ग्रह बैठा हो, दूसरे में दूसरा, तीसरे में तीसरा, एक एक ग्रह ही बैठा होना चाहिए। किसी एक भी ग्रह के साथ दो ग्रह, जैसे अगर मान लीजिए मैंने कहा राहु और केतु बैठ जाएंगे तो योग तो भंग होगा ही, साथ ही उसका एक अलग दुष्प्रभाव भी देखने को मिलेगा। कहने का तात्पर्य, एक घर इसमें तो एक ग्रह इसमें, एक घर यहां तो एक ही ग्रह इसमें, एक घर यहां तो एक ही ग्रह इसमें, एक घर यहां तो इसे एक घर, ऐसे करके देखिए मंगल अकेला बैठा, बुध यहां अकेले बैठे, सूर्य यहां अकेले बैठे, शुक्र यहां अकेले बैठे, चंद्रमा यहां, शनि यहां, गुरु यहां। लग्न मालिका योग में लग्न से लेकर के अगले 7 घरों में क्रमशः एक एक घर में एक एक ग्रह बैठे हों, यही हो गई लग्न मालिका योग। अब कहने का मतलब कि इसका प्रभाव क्या होगा? इसका प्रभाव है कि व्यक्ति का सबसे पहले स्वास्थ्य, धन भी अच्छा, पराक्रम भी अच्छा, सुख भी अच्छा, पुत्र भी बढ़िया और शत्रुओं से विजेता भी, और साथ ही साथ व्यक्ति का दाम्पत्य भी अच्छा। 1 से लेकर के 7 भाव तक जितने भी karak क्षेत्र होंगे, आपके सुख की बात हो, आपके सांसारिक सुख की बात हो, आपके आध्यात्मिक सुख की बात हो, आपके दाम्पत्य की बात हो, आपके धन की बात हो, आपके मेहनती होने की बात हो, आपके पत्नी के साथ बनने वाले संबंध की बात हो, या फिर जीवन की परिस्थितियों, जो जीवन में जो जितनी भी समस्याएं आती हैं उससे निपटने की क्षमता कितनी है, ये सारी चीजें व्यक्ति के जीवन में बेहतरीन होती हुई देखी जाती हैं। बस इतनी सी तो बात थी जो कि लग्न मालिका योग में। आने वाले दिनों में मैं धन मालिका योग के भी बारे में बता दूंगा, भाग्य मालिका योग के बारे में, लाभ मालिका योग के बारे में। लाभ स्थान से अगर ऐसे ही ग्रह बैठ जाएंगे तो वो लाभ मालिका योग हो जाएगा। बस परमात्मा से इतनी सी कृपा मिल जाए कि राहु केतु की स्थिति इनसे अलग हो जाए, पर वो होगा कैसे? अगर यहां पे जो लग्न मालिका योग है इसमें अगर राहु केतु की स्थिति किसी भी भाव में बैठ जाएगी तो वो उसके भाव को, या मान लीजिए अगर राहु यहां बैठ जाते हैं शुक्र के साथ, तो अब वो शुक्र और राहु और केतु का प्रभाव यहां पे भी देखने को मिलेगा, जो एक दुष्परिणाम के तौर पे होगा। अलग बात है कि आपकी kundli में ये ग्रह अस्त हैं, मृतप्राय हैं, कमजोर हैं, तो उसके असर को कम होते हुए देखा जाएगा, पर व्यक्ति की kundli में मालिका योग बनेगा और उसका प्रभाव भी देखने को मिलेगा। क्लियर है? ये छोटा सा कार्यक्रम था जो सोचा बता दूं आप लोगों को। कैसा लगा कार्यक्रम जरूर बताइएगा। कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता के दूसरे अध्याय के 56वें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है?
जिसको दुख मिला हो ना तो वो उद्वेगी ना होता हो, और जिसको सुख मिल जाए तो वो उसमें फंस ना जाता हो, वही स्थिर बुद्धि कही जाती है। और एक बात बताऊं, आजकल के लोग pujapath से प्रायः दूर क्यों होते हैं? क्योंकि उन्हें पता है उनकी कमजोरी क्या है, और वो कमजोरी है एक जगह बैठ करके 10 मिनट तक एक स्थिति में स्थित प्रज्ञ ना होना। मतलब आजकल के बच्चों को ये पता है जी, क्या पता है कि उन्हें एक जगह एक एंगल में नहीं बैठा जा सकता, उनसे नहीं हो पाएगा ये। और फिर मंत्र पढ़ने की बात तो गंवारा ही नहीं है, वो तो इतने वैज्ञानिक हैं कि उन्हें पता ही नहीं है कि मंत्र ही ब्रह्म है, मंत्र एव ब्रह्म, यही है। अरे बात बताऊं तो दर्शक, उनको इनकी कमजोरी पता है कि मैं बैठ करके एक सीधे में अपनी मेरुदंड को 10 मिनट एक जैसा नहीं रख सकता, इसीलिए वो इससे भागना चाहते हैं और मंत्र जप नहीं करना चाहते हैं या पूजा नहीं करना चाहते हैं। बस स्थिति इतनी सी है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करेंगे। कैसा लगा कार्यक्रम जरूर बताइएगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। आशा है आप लोगों को ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।